सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तों एंटी यूजिशनेट पेपर फर्ष्ट आज हम बात करने वाले हैं वर्ट इज आई सिटी का मीनिंग क्या है इसकी डेफिनिशन क्या है इसमें से कोश्चन पहले आए हैं दोस्तों इसके साथ साथ हम आई सिटी इन हाई रेजियूकेशन यानि कि उच्छ सिक्ष्या में आई सिटी की क्या क्या भूमी का है ये भी जानने वाले हैं दोस्तों इसमें से पहले कोश्चन आए हैं और 2020 में जो एक्जाम हुआ है उसमें भी कोश्चन आए है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि हम पहले ठियोरी करेंगे उसके बाद में जो जो कोश्चन आए है वो सभी कोश्चन हम देखेंगे तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आपको नेट और जयार चाहिए तो हमारा पेड़ कोर से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले है नमब 1, 2022 के नूँ अपडेटीड इनौड से देगे, नमब Rudy 2012 से लेके 2020 सभी सिट के कोश्चन लेकर हिंडी इंग्लिस में देंगे, नमबर तीन के ढ12 से लेके 2020 तक सभी सिट के यूनिट वायज कोश्चन आपको देखने को मिलेंगे नमबर चार के दोस्तों आपको unit wise के अलावा आपको sub topic wise question भी देंगे आज तक जैसे जो भी type of research से question आज़के वो अलग है, hyphothesis के अलग है type of company question से जो भी question आज़के वो अलग है यानि कि sub topic wise question भी आपको मिलने वाले है नमबर पांस के दोस्तों हम आपको old 10 unit की add free videos देने वाले है इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math और TI के सभी question का solution प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथा दोस्तों हम आपको यह विताएंगे कि ऐसे कौन से question है दोस्तों बार बार exam के अंदर repeat होते है तो दोस्तों देर किस बात की अभी जोइन किजी हमारा paid course क्योंकि नमीजीनेट है तो ज्यारव है दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं ICT क्या है इसका meaning क्या है इसकी full form क्या है इसकी full form हमें पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों क्योंकि exam के अंदर full form पूछे गई करीब तीन से चार बार इसमें से question आया हुआ है तो सबसे पहले हमें इसकी full form देख लेते हैं ICT ICT की full form है information and communication technologies की full form है अगर हिंदी में देखे तो सूचना और संचार प्रोधियोगी की इसकी full form है और इसका मतलब क्या है दोस्तों इसका मतलब यह कि information and communication technology को उपकरणों और संसाधनों के रूप में परिभासित किया जा सकता है जिसमें network अधारित, नियंतरन, निगरानी, भवन, परवंद, परणाली, परशान, परणाली यानि कि बहुत से इसके अंदर हम काम कर सकते हैं हम नियंतरित कर सकते हैं, किसकी जासुसी कर सकते हैं, निगरानी कर सकते हैं और बड़े-बड़े भवन वगरा बना सकते हैं ICT के जरीए कम्निकेशन करके और परसारन यानि कि जो हमारा मेडिया है उसको कंट्रोल कर सकते हैं बहुत कुछ हम इससे कर सकते हैं और इसके लिए दोस्तों इन सभी के लिए जो संचार उपकरण और अप्लिकेशन जो यूज में लाई जाते हैं उसी को हम ICT कहते हैं दोस्तों और इसमें ऐसा उत्पाद सामिल होता है जो कंप्यूटर, मुबाइल फोन, रोबोट आदी जैसे डिजिटल डेटा को स्टोर कर सकता है पुने प्राप्त कर सकता है उसको प्रवंधित कर सकता है यानि कि इसमें बहुत से होते हैं दोस्तों, और ICT को किसी विशेज तरीके से परिभासित नहीं किया जा सकता है क्योंकि ICT जो है वो एक लिमिट डायरे में नहीं है, इसका डायरह एक सीमित नहीं है, बहुत बड़ा दायरह है ICT का, क्योंकि ICT का उप्योग हम मुबाइल में भी करते हैं, अपने कम है इसका उपयोग करते हैं और कोई ऐसा छेतर नहीं है जहां पर ICT का उपयोग ना होता हूँ इसलिए इसको एक सीमित दाइरे में करना मुश्किल है और ICT में सामिल तरीक और अपलीकेशन दिन परते दिन बढ़ते वे जा रहे हैं नए नए टेकनोलोजी हमारे साथ विक्सि प्रण करना और हमारे कंप्यूटर है मुवाइल है लेप्लेकेशन दिन दौब है उनके दवारा हम किसी चीज को नियंतरित करते निगरानी करते हैं या फिर उसका अच्छे तरीके से यूज करते हैं और अच्छे चीजे बनाते हैं और उनके लिए जो संचार उपकरन और अप्लिकेशन यूज होते हैं उन सभी क्या कहते हैं ICT कहा जा सकता है और सुचना प्रोधयोगी की का महतव क्या है इन्फोर्मेशन टेकनोलजी का क्या महतव है सुचना प्रोधयोगी की सेवा अर्थतंतर का अधार है यानि कि सर्विस एकनोमी का अधार है दोस्तों यह द टेकनोलोजी बहुत ही कारगार साबित हो सकती है गरीब जनता को सुचना संपन बना कर निर्धनता का अनुमूलन किया जा सकता है यानि कि अगर कोई गरीब लोग है उसको अच्छे जानकारी देखे वही आप ये काम कर सकते हैं तो वो गरीबी से निकल सकता है और अपनी जन फॉर्मेशन होगी अच्छी जानकारी होगी तो हम कुछ भी कर सकते हैं सुचना संपनता से ससकती करण आता एंपावरमेंट आती है और इसके बाद में दोस्तों और देखे हम सुचना तकनीक परसासन और सरकार में पारदरसिता लाती है इससे बरश्टाचार को कम करने में साहता मिलती है अब देखें जैसे पहले क्या होता था कि पहले हम ओफ लाइन पेवेंट करते थे तो वह हो सकता था किसी कोई करमचारी हमसे ज्यादा पेवेंट ले लेता था किसी कारिया लेके अंदर लेकिन अब ऐसा नहीं दो अब ज्यादा तर जो पेवेंट होती वह ओ आप करते हैं यह नहीं कि किसी को देनी पड़ती है online payment करते हैं सुचना तक्निक का प्रयोग योजना बनाने नीती निर्धान तथा निर्ने लेने में साहेता होता है यह नई रोजगार को रोजगारों का सरजन करते हैं information technology से बहुत नहीं रोजगार बन रहे हैं दोस्तों इसक जैसे कि हमारे school college विगराब बंद पड़े हुए करोना के विजए से लेकिन इस दुरान जो सबसे ज्यादा काम आया है वह है ICT काम आया है दोस्तों लोगों ने घर बैठे education ली है वायवा लिए PhD इंट्रिव्यू लिए हैं बहुत कुछ काम किया घर बैठके और यह सारा का सारा दोस्तों हमारा ICT के जरीए ही हो पाया है तो हमारे higher education के अंदर इसका किस तरह से उपयोग हो रहा है जैसा कि मान के जलिए एगनू का ज्यानवानी radio station है उससे क्या है कि लोग घर बैठे असानी से अपने lecture सुन सकते हैं टीवी के जरीए टीवी पे उनका education है एगनू का तो उनसे हम lecture देख सकते हैं cell phone है computer है hardware है तो इन सभी चीजों से हम अपनी education बहुत अच्छे तरीके से ले सकते हैं आज जैसे आप सभी को पता है कि हम घर बैठे YouTube के जरीए कितनी नई नई चीजे सीख रहे है YouTube पे lecture ले रहे है YouTube पे study कर रहे है और इसी तरीके से जूम पे webinar वगरा होते हैं वहां से हम workshop अटेंड कर रहे हैं seminar कर रहे हैं तो higher education के अंदर दोस्तों ICT का बहुत ज्यादा उपयोग हो रहा है और एक और चीज़ दोस्तों यह क्या है कि यह जो ICT है आज के time में इतनी ज्यादा महेंगी नहीं है बहुत कम रुपयों के अंदर हम बहुत की शिक्षा ले सकते हैं और इसके साथ साथ दोस्तों ICT के जरीए आज हम distance education से study कर रहे हैं हम दूर बैठे अगर हमारे बुक समान के से लिए offline तरीके से नहीं आ रही है offline आने में दो तिन महीने लग जाते तो हम online डाउनलोड करके study material डाउनलोड करके उसको print out कर सकते हैं प् ICT का बहुत ज्यादा आज उप्योग हो रहा है अगर कोई इसका उप्योग करना चाहें तो और उच्छ शिक्षा में ICT के अधिगरण से निमलिकित सुमिधाय प्रात होती है क्या क्या फाइदा होता है दूर्वरती स्थानों में पढ़ाई की गुनवत्ता बढ़ाई जा स सकती है वही बात आगी दोस्तों distance education की दूर बैठे चात्तर lecture देख सकते हैं और study material डाउनोड कर सकते हैं उच्छ शिक्षा संथानों में अधिक पारदर्सित्ता पर नाली लाने में उनकी प्रकिरियाव और अनुपालन मापदन्डों में मजबूती मिलती है इससे क्या है द पच्छे के interview में इतने नंबर लगे, theory में इतने नंबर आई है और जो education qualification उसके इतने नंबर लगे तो पूरी की पूरी पारदर्सिता हमें दिखाई दे जाती है इसी तरीके से हमें जब हम exam में जरा देते तो उसमें हमें पता चल जाता है कि कहां से कितने-कितने नंबर हम हमारे लगे हैं यह चात्रों के परदर्शन न्युकती, website, analytics और board के audit के लिए social media matrix का विसलेशन करने के लिए प्रयोग किया जाता है यही चीज़ दोस्तों मैंने आपको बता दी कि चातर के कितने नंबर आए हैं और कितने नंबर कहां कहां से count हुए वो सारी की सारी चीज़ और अन्य माध्यमों दवारा पठे करम वितरन के साथ दूरस्त सिक्षा स्युधा जनक बना दी गई है वही चीज़ आ रही है दोस्तों घूम फिर के वही चीज़ मैंने आपको बता दी है कि दूर बैठे हम वर्च्वल क्लासरूम एक जैसे जूम पे क्लास चलती है ना ती काफी सारी चीज़ दी गई है और इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको ना समझ में आए और अब दोस्तों इससे रिलेटर जो कोशन आए हैं कुछ कोशन हम देख लेते हैं यह देखे दोस्तों यह जैसे हमारे पास जुलाई 2016 का कोशन पेपर है और इसके अंद चार ऑप्षन दिये हुए हैं नमबर एक हैं इनफोर्मेशन टेकनोलजी नमबर दौए इनफोर्मेशन एंड कॉलाबरेटिव टेकनोलजी तो आई सीटी यह देखे आई सिटी है लेकिन इसकी जो फूल फोम है यह इन्होंने यहां पर गलत दी हुए है आगे अच्छे से दिए होते तो आई सिटी इसका अंसर हम दे सकते थे यह देखे यह 249 2020 मौर्निंग शिफ्ट का पेपर है और इसमें देखे सूचरा और संचार प्रवध्य होगी कि आई सिटी में सामिल है आई सिटी में क्या क्या सामिल है ओनलाइन अधीगम यानिकि ओनलाइन है अप 시ब सभी इभ्र सकते हैं कितना असान कुशन है और इसके बाद में इसके मॉल्टी मीडिया की घटक है मुल्टी मीडिया में क्या क्या सामिल आता है प्लाल्ड प्रिस्ट उडании वीडियो के तीनों तरह की चीज इसमें ऐब दिगा और और वीत तक्व रहे हैं दोस्तों आजिस ती से इसमें में उडिया और यह वे हुआ आ और अशिश्य से हमों देखते हैं और मैं बताता हूं नहीं को यह दिखे दोस्तों कि नबर 32 अब यह देखे दोस्तों question number 32 है और इसके अंदर दो कथन एक है कक्षा शिक्षन में ICT का उप्योग अधिगम परिणामों को पनोनत करना तथा उन्हें अधिकतम बनाना है यानि कि class के अंदर जब हम ICT का उप्योग कर रहे हैं तो उससे क्या कि अधिगम अच्छा बनता है औ और अधिगम बहुत ज्यादा होता है तो यह बात इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों जब-जब हम ICT का उप्योग करेंगे हमारी कक्षा के अंदर तो हमारा अधिगम यानि कि बच्चे अच्छे तरीके से सीखेंगे और ज्यादा सीखेंगे नमबर दुए दोस्तों सवयम तथा मोक आधि जैसे अधिकतर ओन-लाइन विदियो में रूडिवादी सिक्षन अधिगम प्रणाली के परभावी अनुपूरक बनाने के संभावना होती है यानि कि इसका मतलब यह दोस्तों हमारे सवयम चल रहा है M.O.O.C. चल रहा है भार नेक और दो दोनों के दोनों सही है तो दोस्तों अगर आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ोगे तो बिलकुल असानी से अंसा दे सकते हैं अगला कोशन नमबर नो है नए मीडिया के आगमन ने ओन-लाइन अधिगम को कैसा बना दिया है सवतंतर बना दिया दोस्तों सीधी सी बात है यानि कि ओन लाइन अधिगम में स्टूडेंट विलकुल फरी है वो जब चाहे उसको पड़ सकता है उसको डाउन-लोड कर सकता है बार-बार सुन सकता है यानि कि पूरी तरह से वह सबतंतर है किसी भी तरह से अपनी स्टुडी और इसके बाद में एक और कॉशन आय की दिरिष्टी से ICT में प्रयाप्त संभावनाई है यानि कि अधिगम प्रिणामों को जो लर्निंग आउटकम है उसको अच्छा बनाने के लिए ICT में बहुत ज्यादा संभावनाई है तो बिल्कुल सही बात है दोस्तों बहुत सही है कि जो लर्निंग अधिगर लर्निंग प्रिनाम हैं उनको हम ICT के जरीए बहुत अच्छा बना सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से अधिगम कर सकते हैं ICT में विविधिता लोच सिलता तथा मनोहरता को संवर्थित करते हैं इसका मतलब यह है दोस्तों ICT के अंदर विविधिता विविधिता मतलब हमारे पास अलग लग विराइटी है मानने के चलिए आप यूटूब पे सर्च करेंगे एंटी यूजिसी नेट तो आपको कम से कम 20 यूटूब चैनल निकल के आएंगे तो अलग लग चीजी हम हमारे पास बहुत अप्शन है आई सीटी के अंदर पढ़ने के लिए लोच सिलता यानि कि हम अपने हिसाब से चीजों को कर सकते हैं जब चाहिए उसको वीडियो को रोक सकते हैं जब चाहिए उसको चला सकते हैं कुछ भी अपने हिसाब से कर सकते हैं और फिर मनोहरता यानि कि मनोहरता का मतलब है कि उसके इंट्रेस्टिंग चीजी होती है कोई मजाग के तरीके से पढ़ा रहा है या फिर कोई ग्रैफिक्स दिखा रहा है उसके अंदर तो बहुत अंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्रेंट्र रखें जैसे कि ICT के जो की कोशन आया आज तक वो अलग है कम्यूकेशन के अलग है रिसर्च के अलग है सभी कोशन हमने अलग लग कर रखें तो दोस्तों अगर आप वह नोट्स लेना चाहें कोशन पेपर लेना चाहें तो आप हमारी एप निमीजनेट डाउनोड कर किसे टाने तो दोस्तों आज के लिए वर सितना ही अगर आपको और हमरी वीडियो अच्ये लेगी तो वीडियो को लाइक कीजिए वो अलग है, हाइफो थिसीज के अलग है, टाइप ओफ कमनी किसन से जो भी कोशन आचके वो अलग है, यानि कि सब टॉप्टिक वाइस कोशन भी आपको मिलने वाले हैं, नमबर पांच के दोस्तों हम आपको ओल्ड टैन यूनिटी एन फ्री वीडियो से देने वाले हैं, इस